Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज सुबह की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आपको जैसा कि पता है, चैप्टर वाइज क्लासेस आपकी Sanskrit की स्टार्ट हो चुकी हैं। आप लोग भी अपने पूरे मन से तैयारी में लग जाइए। और पहला चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया था, जिसमें वर्ण परिचय कराया था आपको और साथ ही साथ आपको उच्चारण स्थान हिंदी में करा दिए थे। लेकिन जब बात यहाँ पर Sanskrit की हो रही है तो वहाँ पर बात होगी आपकी उच्चारण स्थान के सूत्रों की। तो आज की क्लास आपकी छोटी सी क्लास होगी और इसी पर आधारित होगी, जिसमें कि आपको जो उच्चारण स्थान है उनके सूत्र बताए जाएंगे और साथ ही साथ जो हमने महेश्वर सूत्र लास्ट क्लास में पढ़े थे उनसे बनने वाले इंपॉर्टेंट प्रत्याहार कौन-कौन से हैं, इस पर हम लोग आज की क्लास में चर्चा करेंगे। क्लास को एंड तक जरूर देखिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ एक एक चैप्टर पूरा करा के उसका प्रैक्टिस सेट भी आपको देते चल रहे हैं, तो उन दोनों क्लासेस के लिंक नीचे दिए गए, जरूर अच्छे से देखते रहिए, अपना पूरा सपोर्ट बनाते रहिए। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो तुरंत जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपकी बिल्कुल इंपॉर्टेंट तैयारी स्टार्ट की जा चुकी है। एक भी क्लास अगर आपने मिस की तो आपका बहुत नुकसान होने वाला है, तो अच्छे से पूरी तैयारी में लग जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और साथ ही साथ दोस्तों आप लोग टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, उसका लिंक नीचे दिया गया है। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप हमसे नीचे लिंक पर जाकर क्लिक कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग उच्चारण स्थान की ओर। तो दोस्तों प्रत्येक वर्ण का अपना उच्चारण स्थान होता है, आपको पता होगा। अब इनके उच्चारण स्थान Sanskrit सूत्र के अकॉर्डिंग क्या होते हैं। सबसे पहले हमने आपको बताया था कंठ। कंठ के अंतर्गत क्या आता है, का वर्ग आ जाता है। का वर्ग बताया था, और कौन से वर्ण बताए थे, अ आ, ये दोनों बताए थे। और कौन सा बताया था, हा बताया था और विसर्ग बताए थे। अब लेकिन जब बात Sanskrit की करेंगे तो सूत्र हो गया अकुह विसर्जनीया नाम कंठा, यानी कि अकुह, आ कु, कु का मतलब हमने आपको का वर्ग को कु पढ़ के बताया था, तो यहीं से देखे कु आया है। Sanskrit के सूत्र बहुत ही विस्तृत रूप में होते हैं, अगर आपने छोटा सा भी रूप उनका समझ लिया तो निश्चित मानिए आपका पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो अकुह यानी कि अ आ हो गया, यहाँ पर कु से का वर्ग हो गया, हा हो गया और विसर्ग हो गई। यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, कंठ हो जाएगा। समझ लेते हैं ये अ आ का वर्ग कु हा और विसर्ग का उच्चारण स्थान कंठ होता है। इन वर्णों के उच्चारण उच्चारण में क, जो जिह्वा कंठ को स्पर्श करती है, कंठ से बोले जाने के कारण इन्हें कंठ कहा जाता है। जिह्वा कंठ से स्पर्श करने का मतलब है कि जब हम बोलते हैं तो जीभ का जो गले में जो हिस्सा वो ऊपर टच करता है और ऐसा लगता है कि आवाज़ सीधे कंठ से निकल रही है, गले से निकल रही है। और आप अगर बार बार बोल कर देखेंगे तो आप कभी भी भूलेंगे नहीं और किसी भी ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो लोग ट्रिक से बताते हैं कि ट्रिक पढ़िए ये करिए, आपको किसी भी ट्रिक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको अच्छे से प्रत्येक चीज़ को समझते रहना है। सेकंड नंबर पर हमारा आ जाता है तालु। तो कंठ हो गया, कंठ के बाद आता है तालु। तालु का सूत्र होता है इचुअ सानाम तालु, यानी कि इसमें आपका क्या हो जाएगा, देखिए जल्दी से, तालु में ई चू या, यानी कि ई, ई पढ़ाया था हमने, चा वर्ग पढ़ाया था, या पढ़ाया था, और क्या है, शा पढ़ाया था। तो ये सब किसके अंतर्गत आ जाएंगे? तालु के अंतर्गत आ जाएंगे। सबसे पहला होता है कंठ, उसके बाद आपका तालु का भाग आता है। चा, जहां पर चा, चा बोलने पर जीभ जहां पर लगती वो आपका तालु कहलाता है। और ई, ई चा वर्ग या चू, दोनों में से किसी भी रूप में लिखा है, आपको याद रखना है, यहाँ पूरे चा वर्ग की बात हो रही है। अगर पहले वर्ण में किसी भी वर्ग के पहले वर्ण में आपको ऊ की मात्रा लगी हुई मिल रही है, वहां आपको याद रखना है कि पूरे वर्ग की यहाँ पर बात हो रही है। इसके बाद या हो गया और शा हो गया, इनका उच्चारण स्थान क्या होता है? तालु होता है। इन वर्णों के उच्चारण में जीभ मुख के ऊपर चिकने भाग तालु को स्पर्श करती है। तालु से बोले जाने के कारण इन वर्णों को क्या कहते हैं? तालव्य वर्ण कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है? तालव्य कहा जाता है, याद रखिएगा। यहाँ कंठ हो गया, दूसरे में क्या कहेंगे? तालव्य कहेंगे। इचियो सानाम तालु, ये इसका सूत्र हो जाएगा। तीसरे नंबर पर हमारा आ जाता है मूर्धा। तो मूर्धा में क्या हो जाता है? मूर्धा का सूत्र देखने से पहले आपको देख लीजिए, रिर इसमें आता, टा वर्ग आता है, टा टम हमने आपको बताया था, टम टा का मतलब टा वर्ग, माँ से मूर्धा। तो मूर्धा इसके बाद रा आ जाता है, षटकोण वाला सा आ जाता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, अभी आपके बीएड के पेपर में यही पूछा गया था। तो इसका सूत्र हो गया रिटुर शाणाम मूर्धा, यानी कि रिर टू यानी कि टावर्ग, रा और सा षटकोण वाला, ये सब आपके किसके अंतर्गत आ जाते हैं? ये आपके मूर्धा के अंतर्गत आ जाते हैं। रिर, रिर में एक और री लगा है, वो भी टावर्ग, रा शा, ये आपके मूर्धा के अंतर्गत आ जाते हैं। इन वर्णों के उच्चारण स्थान जीभ के ऊपर के दांतों के साथ वाला जो खुरदरा भाग होता है वहां मूर्ध जिसको कहते हैं, वहां स्पर्श करते, इसलिए इसे क्या कहते हैं? मूर्धा कहा जाता है। और मूर्धा से उच्चारण करने वाले वर्णों को क्या कहते हैं हम लोग? मूर्धन्य वर्ण कहते हैं। इनको मूर्धन्य वर्ण के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा, इसका सूत्र याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, दो तीन बार रिपीट करिएगा और साथ में ही इनको नोट कर लीजिएगा, सूत्र कम से कम जरूर नोट कर लीजिएगा और अपने आप इस सूत्र का विच्छेद करिएगा, आपको पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। इसके बाद हम लोग पहुंचते हैं दंत की ओर। तो क्या ऋतुल सा नाम, चलिए सबसे पहले आपको वर्ण इसमें बता देते हैं। री आता है, तावर्ग आता है, ता तो सीधे पता है आपको दंत में आता है। इसके बाद क्या आ जाएगा अगला हमारा, देखिए जल्दी से आगे बात करेंगे तो यहाँ पर आपका ला आ जाएगा, ला के बाद सा आ जाएगा। ये सब के उच्चारण स्थान जो होते हैं क्या हो जाएंगे? दंत होते हैं इनके उच्चारण स्थान। री तुलसा नाम दंतः, री तुलसा नाम, यानी कि इन सभी का उच्चारण स्थान री तू तावर्ग हो गया, ला हो गया, इसके बाद सा हो गया और नाम, यानी कि नाम तो वो अंत में लगा दिया, सा तक याद रखना है आपको। इन सभी का उच्चारण स्थान हमेशा दंत होगा। इन वर्णों का उच्चारण करते समय जिह्वा दांतों में लगती है, अतः दांतों से बोले जाने के कारण इन्हें क्या कहते हैं? दंत कहा जाता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, दंत हो गया, अब पहुंचते हैं ओष्ठ की ओर। तो दांत तक पहुंच गए, अब दांत के बाद क्या आएगा? ओष्ठ आएगा। तो ओष्ठ क्या हो जाएगा? उ, उ, ये दोनों, इसके बाद पावर्ग और उपमाध्यमीय।
जो हमने आपको कल आयोग वाह में बताए थे, जिह्वा मूलीय और उपाधमीय, ये दोनों आपके क्या होते हैं, ये आयोग वाह के अंतर्गत होते हैं, जिनकी संख्या चार होती है, याद रखिएगा। तो इसका सूत्र देख लीजिएगा, ओष्ठ का उपमाध्यनीय नाम मोष्ठो, तो इसमें उ उ पावर्ग पूरा, इसके बाद माध्यनीय, ये आपका जो साइन बनता है, इसके रिलेटेड कौन सा वर्ग हमने आपको बताया था, पा और फा, ये दोनों इसमें इसके अंतर्गत आ जाते हैं। इसके बाद क्या बचा आपका, और उपाधमी, इन सभी का क्या हो जाता है उच्चारण स्थान, मोष्ठा, यानी कि ओष्ठा, नामोष्ठा। ठीक से इनका विच्छेद करना सीख लीजिएगा तो ओष्ठ हो जाएगा। इन वर्णों के उच्चारण में जीभ के सहयोग से दोनों ओष्ठ ऊपर से मिलते हैं, इन वर्णों का उच्चारण जो करते हैं ओष्ठ से होता है, और ओष्ठ से उच्चारित होने के कारण इन वर्णों को क्या कहते हैं, ओष्ठ्य कहलाते हैं। ये वर्ण आपके ओष्ठ से उच्चारण स्थान वाले। आगे बढ़ते हैं नासिक में, तो ओष्ठ तक कंप्लीट हुआ, अगला हमारा आ गया नासिक के। नासिक में कौन सी ध्वनि आती है, प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण जो होता है वो नासिक के ध्वनि होता है, और अनुस्वार जो अंग की मात्रा होती है वो नासिक ध्वनि के अंतर्गत होती है। तो इसका सूत्र पढ़ने में थोड़ा अजीब है, देख लीजिएगा। वा मड़ ना नाम नासिक के चा, यानी कि वा मा ड़ा ना ना, ये आपके सभी जो पांच वर्ग होते हैं, पांचों का पांचवा वर्ण जो होता है वो हो गया, और इसके बाद नासिक की ध्वनि, ये सभी आपके नासिका के अंतर्गत आते हैं, नासिक ध्वनियों के अंतर्गत आते हैं। फिर से देख लीजिएगा, ये आपका ढा हो गया, इसके बाद आपका वहाँ हो गया, अड़ा हो गया, ना हो गया, माँ हो गया, ये सब आपके अर्थात प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण और अनुस्वार यानी कि अंग की मात्रा जो आयोग वाह के अंतर्गत पढ़ाया गया था, इसका उच्चारण स्थान क्या होता है, नासिका होता है। इनके उच्चारण में क्रमशः कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, इन स्थानों के स्पर्श से उत्पन्न ध्वनियों के साथ नासिक भी ध्वनि मिल जाती है। इस इन ध्वनियों को क्या कहते हैं, इन वर्णों को नासिक या अनुनासिक वर्ण कहा जाता है, याद रखिएगा। यहाँ तक आपके मेन जो आपके शब्द थे वो वर्ण थे वो पूरे हो गए, और मेन उच्चारण स्थान जो सिंगल वाले होते हैं वो पूरे हो गए। अब ऐसे वर्णों की ओर बढ़ेंगे जहां पर एक के साथ दो एक साथ आपको स्वर देखने को मिलते हैं, जैसे कंठ तालु, दो उच्चारण स्थान दिए गए, कंठ और तालु, इन दोनों से मिलकर क्या आ जाएगा, ए ए का उच्चारण स्थान कंठ तालु होता है, और ये किससे, आ प्लस ई, आ प्लस ए, इन दोनों से मिलकर बनता है। अब इसका सूत्र देख लें, ए तय दैतो, ए दैतो कंठ तालु, ए दैतो यानी कि ए दैतो, ए की मात्रा वाली और ए की मात्रा, ये दोनों आपके कंठ तालु के अंतर्गत आते हैं। ए दैतो यानी कि ए और ए, ये दोनों वर्ण कंठ तालु में आते हैं। दो वर्णों के संयोग से बने इन दोनों वर्णों के उच्चारण स्थान कंठ तालु दोनों ही उपयोग होते हैं, अतः इन वर्णों को कंठ तालव्य कहा जाता है। अगला कंठोष्ठ यानी कि कंठ ओष्ठ, दोनों को अलग अगर अलग अलग कर दिया जाए, कंठ ओष्ठ, तो इसे पढ़ लिया हमने कंठोष्ठ। इसका इसमें कौन से आ जाते हैं, ओ ओ जो होते हैं वो इसके अंतर्गत आ जाते हैं। तो इसका सूत्र ओ दौतो कंठोष्ठम, यानी कि ओ दौतो, ओ दोनों ओ के अंतर्गत आने वाले दोनों वर्ण ओ और औ, ये दोनों कैसे होते हैं? कंठोष्ठम के अंतर्गत आते हैं, ओ और औ, इन्हें कंठोष्ठ कहा जाता है। इनके उच्चारण में कंठ और ओष्ठ दोनों की ही आवश्यकता पड़ती है, अतः इन्हें कंठोष्ठ वर्ण कहा जाता है। अगला नाइन नंबर आ जाता है हमारा दंत्योष्ठ। क्या हो गया? दंत्योष्ठ क्या हो जाएगा इसमें? वाह केवल हमने आपको बताया था सिंगल वर्ण ऐसा वाह है जो दंत्योष्ठ के अंतर्गत आता है। वकारस्य दंत्योष्ठम, वकारस्य यानी कि वाह जो होता है हमारा वर्ण, ये आपका दंतोष्ठ के अंतर्गत आता है। वाह के उच्चारण के समय जिह्वा जो है वो दांत से लगती है और ओंठ कुछ हिलते हैं, तो वाह बोल के देखिए दांत नीचे वाला ओंठ जो है वो भी दांत में टच होता है, जिस वजह से इसे हम क्या कहते हैं? दंत्योष्ठ वर्ण कहते हैं। दंतोष्ठ, दंत्योष्ठ वर्ण ये कहलाता। सबसे अंत में हमारा आता है जिह्वा मूलीय। जिह्वा मूलीय हमने आपको क्या बताया था? आयोग वह बताया था, उसमें आपका क्या का खा ये दोनों बताए थे, और इसका साइन भी उपाधमीय की तरह बिल्कुल सेम रहता है। अब इसमें सूत्र क्या? जिह्वा मूलिस्य जिह्वा मूलम, जिह्वा मूल का और खा का उच्चारण स्थान जिह्वा मूल होता है, याद रखिएगा। ये जो आपका हलंत वाला होता है जिह्वा मूल का और खा इसको कहा जाता है, ये आपका जिह्वा मूल इसका उच्चारण स्थान होता है। जिह्वा मूल होता क्या है? जीव का मूल स्थान यानी कि जो पिछला स्थान है उसे जिह्वा मूली कहा जाता है। चूंकि कंठ के अंतर्गत आता तो वो चीज क्लियर समझ में नहीं आ पाती है, लेकिन जिह्वा मूली आपका आयोग वह वर्ण के अंतर्गत आता है, तो यहां से ये चीज आपकी क्लियर हो जाएगी। उच्चारण स्थान आपका पूरा हुआ। अब दूसरा हमारा टॉपिक है प्रत्याहार निर्माणम। प्रत्याहार कैसे बनाए जाते हैं। कल की क्लास में हमने आपको महेश्वर सूत्र बता दिए थे। महेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी बता दी थी, तो ये संख्या आपको बता दी गई थी चौदह है। चौदह महेश्वर सूत्रों से जो पाणिनि ने कुल मिलाकर के प्रत्याहार बनाए हैं, पहले उनकी चर्चा करेंगे, फिर आगे की बात पर हम लोग बढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, प्रत्याहार को समझते हैं। प्रत्येक टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ते रहिए, चाहे आप छोटे लेवल की तैयारी कर रहे हो या बड़े लेवल की तैयारी कर रहे हो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको संस्कृत के बेसिक में समझ में आनी ही चाहिए, तभी आप लोग आगे बढ़ पाएंगे। समझते रहिए अच्छे से। चलिए पढ़ते हैं हम लोग प्रत्याहार। तो दोस्तों प्रत्याहार का निर्माण जो होता है वो कैसे होता है? महेश्वर सूत्र में अंतिम वर्ण जो संज्ञा हमने आपको बताया था, अंतिम वर्ण की संज्ञा जिसका प्रयोजन प्रत्याहारों का निर्माण है, यानी कि संज्ञा के माध्यम से ही प्रत्याहारों का निर्माण किया जाता है। प्रत्याहार का मूल उद्देश्य या मूल कार्य बताया जाए या प्रत्याहार का मूल अर्थ जो होगा वो वर्णों को के समूह को संक्षिप्त करना होता है। जैसे कि आपने एब्रीविएशन पढ़े होंगे, जैसे किसी भी चीज़ की फुल फॉर्म कर दी जाती है, उसका शॉर्ट फॉर्म होती है, ठीक वही शॉर्ट फॉर्म जो हम पढ़ते हैं, जैसे आपका बी एड बी टी सी कुछ भी शॉर्ट फॉर्म ले लीजिए, वो आपकी प्रत्याहार ही एक प्रकार से है। अगर उसे हम हिंदी संस्कृत की वर्णमाला के रूप में लिख देंगे तो वो प्रत्याहार हो जाएगा। और उसी चीज़ को जब हम अलग अलग वर्णों के रूप में लिख देते हैं तो वो आपके बन जाते हैं वर्ण समूह। इन्हीं वर्ण समूह के संक्षिप्त रूप को, छोटे रूप को प्रत्याहार कहा जाता है। यही प्रत्याहार का प्रमुख कार्य होता है। अगला पॉइंट देखिए जल्दी से, प्रत्याहार निर्माण में आदि वर्ण से आरंभ होकर अंतिम इत्संज्ञक वर्ण पर्यंत वर्णों का ग्रहण किया जाता है। यानी कि प्रत्याहार कहाँ से निर्माण होते हैं? आदि वर्ण, यानी कि जो पहला वर्ण होता है किसी भी सूत्र के अंतर्गत जो पहला वर्ण होता है वहां से प्रारंभ हो जाते हैं और अंतिम इत्संज्ञक वर्ण, जो अंतिम वर्ण इत्संज्ञक होता है उन वर्णों तक पहुंचते हैं। इसलिए इसका जो सूत्र या कह लें ये सामने आपको दिया गया आदिरंतेय संहिता, ये इसको कहा जाता है प्रत्याहार को। क्या कहते हैं? आदिरंतेय संहिता, यानी कि आदि से प्रारंभ होकर अंत तक चलने वाला। आगे बढ़ते हैं हम लोग तो एक इसका उदाहरण देख लीजिए। अच प्रत्याहार के निर्माण में क्या हुआ? अच यानी कि आ से आरंभ होकर अ औच, आ से प्रारंभ होकर अ औच के चा तक, औच के चा तक वर्णों का ग्रहण किया जाता है। इस प्रकार से अच प्रत्याहार में कौन कौन से वर्ण हो गए? आ, ई, उ, ऋ, ए, ओ, ऐ, ओ वर्ण आते हैं। ये आपके अच प्रत्याहार के अंतर्गत आने वाले वर्ण हैं। आपको पता होगा अच प्रत्याहार किसका होता है? स्वर से संबंधित होता है। आगे बढ़ते हैं तो लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार प्रत्याहारों की संख्या कितनी है? बयालीस बताई गई है। इसके बाद व्याकरण सिद्धांत कौमुदी के अनुसार इनकी संख्या चौवालीस बताई गई है। वस्तुतः प्रत्याहार चौवालीस होते हैं, लेकिन एक बात आपको याद रखनी, एग्जाम में आपको चौवालीस चौवालीस ऑप्शन मिलेंगे, बयालीस सबसे सही ऑप्शन माना जाता है, क्योंकि पाणिनि ने जो Sanskrit बताई थी, पाणिनि ने जहां से प्रारंभ किया था, इन्होंने सिर्फ बयालीस प्रत्याहार दिए थे। इसके बाद एक प्रत्याहार और बढ़ा, तैंतालीस हुए, और व्याकरण, व्याकरण सिद्धांत कौमुदी में इनकी संख्या चौवालीस है। तो टोटल तो चौवालीस हो गए, लेकिन आपको जो आंसर में करने हैं वो बयालीस ही इनकी संख्या होती है, जो कि मुख्य रूप से बनाए गए। और एक चीज और है, प्रत्याहार का निर्माण आगे भी हो सकता है, जैसे Sanskrit के ज्ञाता लोग शब्दों का निर्माण करते रहेंगे, महेश्वर सूत्र से अलग-अलग प्रत्याहार बनते रहेंगे, लेकिन मूल रूप से बयालीस प्रत्याहार इसके अंतर्गत आते हैं। अब चलिए बढ़ते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रत्याहार जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उन प्रत्याहार को और उनमें आने वाले वर्णों को समझ लेते हैं। एक अंक आपका सिर्फ इतने चार्ट से पूरा हो जाएगा, इसे आप लोग बहुत अच्छे से समझिएगा। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आज की क्लास आपको कैसी लगी। कल सुबह आपको इसका प्रैक्टिस सेट कराया जाएगा, अच्छे से क्वेश्चंस को देखिए, समझिए, क्लास को कवर करते रहिए। तो अच प्रत्याहार सबसे पहले आता है, इसमें आपके सभी स्वर आ जाते हैं, सिर्फ महत्वपूर्ण प्रत्याहार बता रहे हैं, क्रम से आपको किसी और दिन बयालीस प्रत्याहार उनके नाम बता देंगे। आ, ई, उ, ऋ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ, ये आपके आ जाते हैं किसके अंतर्गत? अच के अंतर्गत। आगे बढ़ते हैं हल। हल का मतलब क्या हो गया? समस्त व्यंजन। हल संधि व्यंजन संधि को कहा जाता है, अच संधि स्वर संधि को कहा जाता है। इसके बाद यण, यण किसको कहा जाता है? अंतस्थ व्यंजन के अंतर्गत आने वाले वर्ण, यानी कि या, रा, ला, वा, ये आपके यण कहलाते हैं। यण संधि इसी पर आधारित होती है, आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर होगी। अगला है हमारा सल। सल क्या हो गया? ऊष्म व्यंजन हो गया। इसे शा, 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 हा, ये तीनों सा और हा यानी कि ऊष्म व्यंजन के जो चार वर्ण होते हैं वो आपके सल प्रत्याहार के अंतर्गत आ जाते हैं। यण के अंतर्गत चार आपके जो अंतस्थ व्यंजन के वर्ण हैं वो आ जाते हैं। इसके बाद ओम, झोम, ये आपका है पंचम वर्ण। प्रत्येक वर्ग का पंचम वर्ण जो आता है, जो अभी आपको ऊपर हमने पढ़ाया था, वही पांचों वर्ण जो आपके अनुनासिक कहलाते हैं, नासिक ध्वनियों वाले होते हैं, वो आपके इस नाम से जाने जाते हैं, इस प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं। अगला झस। झस में प्रत्येक वर्ग का पांच वर्ग होते हैं, तो इन पांचों वर्ग का चतुर्थ वर्ण आ जाता, झा भा घा ड़ा धा, तो ये आपके झस के अंतर्गत आते हैं। अभी व्यंजन संधि आप लोग जब पढ़ेंगे तो ये चीज़ें आपको बहुत मदद करेंगी, क्योंकि व्यंजन संधि आपकी जितनी भी हैं वो आपकी सब इन्हीं चीज़ों पर आधारित हैं। झस, जसत्व और जड़त्व, ये आपकी अलग-अलग संधियां हैं जो आपकी सिर्फ और सिर्फ प्रत्याहारों पर आधारित हैं। अच्छे से समझिएगा। जस के अंतर्गत तृतीय वर्ण आ जाता है, जा बा ग ड़ द, ये आपके आ जाते हैं तृतीय वर्ण। खय वर्ग के प्रथम और द्वितीय वर्ण, यानी कि प्रत्येक वर्ग के प्रथम और द्वितीय वर्ण जो होंगे वो खय के अंतर्गत आ जाते हैं। खा भा झा ठा था चा पा, ये आपके इसके अंतर्गत आ जाते हैं, याद रखिएगा। आगे पहुंचते हैं हम लोग खर की ओर। तो खर में क्या हो जाएगा, सभी अघोष वर्ण, यानी कि प्रत्येक वर्ग का पहला, दूसरा और शा शा सा सगो अघोष वर्ण, सॉरी अघोष वर्ण जो होते हैं वो आपके खर के अंतर्गत आ जाते हैं, और आपके घोष वर्ण यहाँ पर हो जाएगा हस के अंतर्गत आ जाते हैं घोष वर्ण। तो घोष वर्ण में क्या हो जाता है, वर्ग का तृतीय, चतुर्थ और पंचम वर्ण और ह या व र ल, ये आपके आ जाते हैं घोष वर्ण के अंतर्गत। उम्मीद करते हैं ये चीज आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। अब अंतिम पॉइंट है आपका संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत जो मुख्य आपकी जहां से प्रारंभ होती है उसके अंतर्गत जो आपके प्रयत्न आते हैं उनको और देख लीजिएगा। प्रयत्न में क्या होता है, वर्णों के उच्चारण करने की जो चेष्टा होती, जो ताकत होती, जो बोलने का तरीका होता है, वो प्रयत्न कहलाता है। प्रयत्न दो प्रकार के होते हैं, अभ्यंतर प्रयत्न और बाह्य प्रयत्न, दो प्रकार के प्रयत्न होते हैं। अभ्यंतर प्रयत्न में क्या होता है, ये पांच प्रकार के होते हैं। स्पृष्ट होता है, यानी कि स्पर्श का से लेकर के मां तक के वर्ण इसके अंतर्गत आ जाते हैं। इसके बाद ईसत यानी कि स्पृष्ट, ईसत के अंतर्गत आपके आ जाते हैं क्या, या रा ला वा, ये आपके आ जाते हैं अभ्यंतर प्रयत्न के दूसरे प्रकार में। तीसरे में आपके विव्रत आ जाते हैं। विव्रत हमने आपको पढ़ाया था, शा शा साहा, ये आपके विव्रत के अंतर्गत आ जाते हैं। ईसत विव्रत, ईस्त विव्रत और केवल विव्रत जो हो जाएगा इसमें आपके स्वर आ जाते हैं, आ ई उ रि ली ए ए ओ ओ अच, यानी कि पूरा इसके अंतर्गत आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं संव्रत में, पांचवा है आपका अभ्यंतर प्रयत्न में। जल्दी से देख लीजिएगा, सिर्फ एक लाइन में एक नजर में मार लीजिएगा, बस इतना आपको याद रखना है। इसके क्वेश्चंस आपको जब कराएंगे तब ये चीज़ें आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। आगे जो भी टॉपिक हैं एक एक करके उन सबको हम कवर करेंगे, उन सभी को एक एक करके पढ़ाएंगे। इसमें वायु का मार्ग बंद रहता है प्रयोग करने में ह्रस्व आ का प्रयत्न संव्रत होता है, किंतु शास्त्रीय प्रकृति में, प्रक्रिया में आ का प्रयत्न विव्रत होता है। तो यानी कि वायु का मार्ग बंद हो जाता है। संव्रत का मतलब क्या? विव्रत खुला हुआ, संव्रत मतलब बंद, इस रूप में ही इसको रखा जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, बाह्य प्रयत्न, अभ्यंतर प्रयत्न हो गए, अब आगे बढ़ेंगे। बाह्य प्रयत्न कौन कौन से होते हैं? तो ये आपके उच्चारण की उस चेष्टा को बाह्य प्रयत्न कहते हैं जो मुख से वर्ण निकालते समय होती है। बाह्य प्रयत्न नाम से ही समझ रहे होंगे, बाहरी रूप से जब कोई शब्द बोलते हैं तो मुख में जो वर्ण निकालते समय चेष्टा उत्पन्न होती है वो आपकी बाह्य प्रयत्न कहलाती है। ये आपके सभी स्वर पर आधारित होती है और ये आपके बाह्य प्रयत्न ग्यारह प्रकार के होते हैं। नाम देख लीजिए, विवार, संवार, श्वास, नाद, घोष, अघोष, अल्प प्राण, महाप्राण, उदांत, अनुदात और त्वरित, स्वरित है यहाँ पर स्वरित। ये आपके कुल मिलाकर के देख लीजिएगा ग्यारह बाह्य प्रयत्न होते हैं। संस्कृत व्याकरण की इंपॉर्टेंट क्लासेस का आज हमारा चैप्टर टू कंप्लीट हुआ। इसके क्वेश्चंस भी आपको जल्द करा देंगे। क्वेश्चंस के अंतर्गत आपके अन्य टॉपिक के क्वेश्चंस भी कुछ देखने को मिल जाते हैं। अलग-अलग क्वेश्चन ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो एक एक करके सभी क्वेश्चंस को समझते रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, टेलीग्राम पर जुड़े रहिएगा। डेली आपके लिए इसी प्रकार की क्लासेज लेकर आते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सभी सब्जेक्ट की अपनी पूरी तैयारी करते रहिए, नई ऊर्जा के साथ अच्छे से लगे रहिए। मिलते हैं अगली आज शाम की क्लास में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।